हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ BANGLARSHIKSHA portal में अब आपको मार्कशीट रेडी करना पड़ेगा। हर एक स्टूडेंट का मार्कशीट आपको BANGLARSHIKSHA portal में बनाना पड़ेगा। उसके बाद उसका प्रिंट आउट निकाल कर बच्चे को डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। तो चलिए आज हम लोग जानते हैं किस तरह से BANGLARSHIKSHA portal में आप स्टूडेंट्स का मार्कशीट एंट्री करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए यूआरएल यहाँ पर देखिए, देख सकते हैं दिया हुआ है, आपको यूआरएल पता ही भी होगा। H T T P S column आपका बैक स्लैश बैक स्लैश उसके बाद आपका school dot Bangla Shiksha dot G O V dot in slash S M S slash है। उसके बाद आपका ये करते ही आपका इस वेबसाइट पर जाते ही, BANGLARSHIKSHA का वेबसाइट पर जाते ही आपके पास इस तरह का पेज आ जाता है। देख सकते हैं स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम। यहाँ पर आपको क्या करना है, लॉगिन करना पड़ेगा। Login as DISE code, user name, password, उसके बाद कैप्चा डालना है। उसके बाद देखिए लॉगिन एज, लॉगिन एज में यहाँ पर आपका स्कूल है या आ, क्या है यहाँ पर आप दे दीजिएगा, आपको यहाँ से चूज़ कर लेना पड़ेगा। लॉगिन एज में आपका स्कूल होगा। डाइस कोड, यहाँ पर आपका स्कूल का जो डाइस कोड है उसको फिलअप करना पड़ेगा। Please fill out the this field, आपको इस फील्ड को फिलअप करना पड़ेगा। यूज़र नेम, यूज़र नेम आपको डालना पड़ेगा। यूज़र नेम यानी कि जिस टीचर इसे फिलअप करेंगे वो टीचर का आपका नेम होना चाहिए। ये नेम किस तरह से यूज़र नेम आपको मिलेगा, आपको BANGLARSHIKSHA portal में आपको पता है कि एम्प्लॉय का जो लॉगिन यूज़र नेम किस तरह से निकाला जाता है वहाँ पर है, आप देख लीजिएगा। तो अब इसके पहले आपको जानना पड़ेगा कि अगर आपका स्कूल अगर आपका स्कूल सेकेंडरी स्कूल है तो आपको एस लिखना पड़ेगा। एम्प्लॉय कोड का पहले एस, जो आपका यूज़र नेम है एम्प्लॉय का उसका पहले एस, कैपिटल एस लिखना पड़ेगा। उसके बाद आपको यूज़र नेम यानी एम्प्लॉय जो टीचर है उस या हेड टीचर है उनका जो कोड है वो कोड डालना पड़ेगा। और अगर वो प्राइमरी है तो पी पहले लिखना पड़ेगा, कैपिटल पी, उसके बाद आपका unique employee code as user name में लिखना पड़ेगा। तो मैं फिर से बताता हूँ, यूज़र नेम में पहले आपको लॉगिन एस करना पड़ेगा स्कूल्स, डाइस कोड आपका जो स्कूल का है वो डाइस कोड डालना है। यूज़र नेम में आपका सबसे पहले अगर सेकेंडरी है तो पी लिख एस लिखना पड़ेगा, अगर आपका स्कूल प्राइमरी है तो पी लिखना पड़ेगा। उसके बाद जो एम्प्लॉय जो भी टीचर हैं, जो टीचर असिस्टेंट टीचर करेंगे उनका जो यूज़र नेम हो माने यूनिक कोड जो होगा वो वहाँ पर डालना पड़ेगा। टीआईसी होंगे तो उनका जो यूज़र कोड होगा वो डालना पड़ेगा। ये यूज़र कोड कहाँ से मिलेगा आपको, अगर BANGLARSHIKSHA portal में लॉगिन करते हैं वहाँ पर जो एम्प्लॉयज़ डिटेल्स है वहाँ पर आपको मिल जाता है। उसके बाद आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा, उसका जो कैप्चा है वो कैप्चा यहाँ पर डालकर आपको साइन इन पर क्लिक करना है। साइन इन पर क्लिक करते ही आपका स्कूल का इस तरह का डैशबोर्ड खुल जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर और एक ऑप्शंस आता है, यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड का। आप चाहे तो यहाँ से बहुत सारा चीज़ नोटिफिकेशंस हो या डाउनलोड ऐप्स है या डाउनलोड वेब मैनुअल है या डाउनलोड ऐप मैनुअल, ये सी भी ऑप्शंस आपको यहाँ मिलता है। यहाँ से आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको आता है यहाँ पर देख सकते हैं लॉगिन हो गया। लॉगिन होने के बाद आपका यहाँ पर आपका स्कूल का नाम दिखाएगा। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं कि स्कूल का लॉगिन किया हुआ है। यहाँ पर देखिए जो लॉगिन किया है वो आपका टीआईसी है। यहाँ देखिए आपको लेफ्ट साइड के ऊपर में दिखा रहा टीआईसी, यानी कि स्कूल का टीआईसी यहाँ लॉगिन किया है। उसके बाद देखिए आपका यहाँ डैशबोर्ड में ही देखिए यहाँ पर इवेल्युएशंस मार्कशीट दिया हुआ है। यहाँ पर क्लिक करते हैं मेनू में, देखिए यहाँ पर ओवरऑल स्टैटिक्स आ जाता है, आपके स्कूल में कितने टीचर हैं और कितने स्टूडेंट हैं यहाँ पर दिखाया। देखिए टोटल नंबर ऑफ टीचर यहाँ दिखा रहा है, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट यहाँ शो कर रहा है। ये आपके डैशबोर्ड पर आ जाता है कि कितने टीचर है, कितने स्कूल, कितने स्टूडेंट है। अब आपको करना क्या है कि हर एक जो सब्जेक्ट का जो टीचर है उसको आपको सेग्रीगेट करना पड़ेगा। ये कौन करेंगे? ये आपके स्कूल का जो हेड टीचर है या टीआईसी। तो सबसे पहले आपके स्कूल का हेड टीचर या टीआईसी इसका लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद उनका काम क्या है कि हर एक टीचर, जितने भी टीचर उनके स्कूल में है, वो कौन सा सब्जेक्ट के टीचर है, कौन सा क्लास में पढ़ाते हैं, उसको सेग्रीगेट करना, अलग-अलग करना, जिससे कि वो टीचर जब लॉगिन करे, लॉगिन करने के बाद वो अपना स्टूडेंट्स, अपना सब्जेक्ट, अपना क्लास, अपना सब्जेक्ट का मार्क्स एंट्री कर सके। तो देख सकते हैं यहाँ पर टीआईसी लॉगिन किया है। लॉगिन करने के बाद देखिए एग्ज़ाम कॉपी एलोकेशंस दिया है यहाँ पर। ये कहाँ से मिलेगा देखिए, इवेल्युएशंस में एलोकेशंस एक ऑप्शंस आता है, वो देखिए click allocations under evaluations menu के अंडर में एलोकेशंस एक ऑप्शन आते हैं मेनू, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से आता है टीचर एलोकेशंस। टीचर्स को एलोकेशंस करना है, यहाँ मीडियम दिया है, आपका जो स्कूल का मीडियम है वो चूज़ कर लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ से क्लास चूज़ करना है, उसके बाद सर्च कीजिए, करते ही आपका यहाँ पर जितने भी टीचर्स हैं वो यहाँ शो करेंगे कौन सा सब्जेक्ट के लिए कौन सा है। देखिए यहाँ पर दिखा जैसे कि एग्जांपल के तौर से बंगाली है, इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है, इन्वायरमेंटल साइंस है, ये सारे सब्जेक्ट यहाँ आ जाते हैं। और यहीं पर साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर चूज़ टीचर, यहाँ पर आपके जितने भी स्कूल के टीचर हैं सब स्कूल के टीचर आ जाते हैं। और यहाँ पर आपको करना क्या है कि पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए जिस टीचर, जो टीचर पढ़ाते हैं, जिस सब्जेक्ट को पढ़ाते हैं, जिस क्लास में पढ़ाते हैं, यहाँ से चूज़ कर लीजिए। देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल का तौर से इंग्लिश का एक टीचर्स को यहाँ से बॉक्स में क्लिक करके आपका यहाँ चूज़ कर लिया गया है। इस तरह से आप अब सारे मैथ्स सारे जो टीचर्स हैं उसको चूज़ कर लीजिए। उसके बाद करके क्लिक सेव बटन पर आपको करना है, जिससे कि जो टीचर जिस सब्जेक्ट को पढ़ाते हैं जिस क्लास में वो सेलेक्ट हो जाएंगे वो। उसके बाद करना है क्या है देखिए, उसके बाद देखिए आ, ये आपका आप टीआईसी का काम था और टीआईसी या हेड टीचर का। उसके बाद इंडिविजुअली जो टीचर हैं जो सब्जेक्ट का वो लॉगिन करेंगे। लॉगिन लॉगिन का सेम प्रोसेस प्रोसेस है जो मैं बताया था वो प्रोसेस से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने का देखिए यहाँ पर एक एटी लॉगिन किया है, टीआईसी हेड टीचर जो टीआईसी थे वो सेग्रीगेट कर दिए हैं किस टीचर्स का कौन सा सब्जेक्ट है, कौन सा क्लास में पढ़ाते हैं, किस में मार्क्स उनको बैठाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक टीआईसी लॉगिन सॉरी एक एटी असिस्टेंट टीचर लॉगिन किए हैं। अब उनका काम क्या है, उनका काम है उनका पर्टिकुलर जो सब्जेक्ट है जो क्लास में पढ़ाते हैं उस क्लास का यहाँ पर और नंबर मार्क्स डालना। देखिए यहाँ पर दिया है, देखिए सेम प्रोसेस डैशबोर्ड में यहाँ पर आपका इवेल्युएशंस के अंडर में मार्क्स एंट्री आता है। Click marks entry under evaluations menu. वहाँ पर देखिए सबमेटिव फॉर्मेटिव आपके सारे मिलेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए मीडियम से चूज़ कर लीजिए, क्लास चूज़ कर लीजिए, सेक्शन चूज़ कर लीजिए, सब्जेक्ट चूज़ कर लीजिए। करने के बाद आपको सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करते ही देखिए आपके स्टूडेंट्स का नाम आ जाता है, जो जिस क्लास में आप चूज़ किए हैं वो रोल नंबर के साथ सारे स्टूडेंट्स का नाम आ जाता है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको स्टूडेंट्स को मार्क्स बैठाना है। अगर कोई बच्चा एब्सेंट करता है उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, अगर मान के चलिए इंग्लिश के एग्ज़ाम में कोई बच्चा नहीं आया तो उसके यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर देखिए एक use back if absent, absent का लिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है, ये देखिए अनचेक बोल के, uncheck if student is absent. अगर यहाँ पर कोई स्टूडेंट एब्सेंट करता है तो इस बॉक्स पर क्लिक करना है जिससे कि वो अनचेक हो जाएगा। तो इस तरह से आप सारे स्टूडेंट्स का नाम के अगेंस्ट में जो जो भी सब्जेक्ट का जो नंबर है वो आप यहाँ पर डालिए। डालने का अगर अगर एब्सेंट करता है तो इस बॉक्स को अनचेक कर दीजिए। उसके बाद आप ड्राफ्ट कीजिए, आपको सेव नहीं करना, पहले ड्राफ्ट कर लेना। ड्राफ्ट में क्या होता है कि अगर आप एक बार ड्राफ्ट करते हैं तो आप फिर से उसको रीचेक कर सकते हैं। अगर हाँ रीचेक कर सकते हैं कि आपने सही नंबर डाले, कहीं कोई मिस्टेक हो गया है क्या है, तो आप खुद से क्या कर सकते हैं उसको रीचेक कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सेव ऑप्शन आता है, सेव करना है। फाइनली आपको सेव करना है। Click submit button for the permanent save. ये परमानेंट सेव हो जाता है आपका BANGLARSHIKSHA पोर्टल में। और ये इन, कौन इसको रेक्टिफाई कर सकता है, अगर इस परमानेंट सेव होने के बाद भी आपको पता चलता है कि नहीं ये गलत हो गया है या मिस्टेक हुआ है नंबर, इसको चेंज करना है, तो ये आपका टीआईसी या हेड टीचर का जो लॉगिन आईडी है वो उसको अनचेक करके उसको मतलब अनलॉक करके आप उस करेक्शन कर सकते हैं। वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ किस तरह से टीआईसी टीआईसी या हेड टीचर आपने जो मिस्टेक कर दिया, सेव कर दिए हैं लेकिन कोई मिस्टेक रह गया है, कोई नंबर गलत बैठा गया है, उसको किस तरह से आप करेक्शंस करेंगे। तो इसके लिए देखिए मैं यहाँ दिखाता हूँ, अगर आपने कोई मिस्टेक किए हैं तो किस तरह से वो होगा, मैं भी वो बता दूंगा कि टीआईसी क्या करेंगे, उसको उस वहाँ पर जाके अनलॉक कर देंगे। अनलॉक करने के बाद आप उसको क्या कर सकते हैं, रेक्टिफाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर दिए दिए टीचर क्या किया है, यहाँ पर देखिए सर्च किया है जिस नंबर में जिसका मिस्टेक हुआ है, और यहाँ पर क्लिक अनलॉक बटन का एक ऑप्शन आता है, यहाँ पर अनलॉक कर दिया है जिससे कि वो ऑप्शंस अनलॉक हो जाता है और वो पर्टिकुलर जो टीचर है उसको करेक्शन कर सकते हैं, या टीआईसी जो या हेड टीचर वो भी खुद से करेक्शन कर सकते हैं। इस तरह से आपको हर एक सब्जेक्ट में मार्क्स बैठाना है बच्चे लोग का और एंट्री करना है। उसके बाद फाइनली क्या होता है, आपका आपका सारे मार्क्स बैठ जाने के बाद आपका रिपोर्ट कार्ड रेडी हो जाता है। रिपोर्ट कार्ड आपको मैनुअली नहीं, आपको कंप्यूटराइज निकालना है। इस तरह से आपका रिपोर्ट कार्ड रेडी हो जाता है। आप यहाँ से रिपोर्ट कार्ड का प्रिंट आउट ले सकते हैं और प्रिंट आउट लेके स्टूडेंट को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।